हेलो गाइस, एक बार फिर से Immortal Lady Wait Please के एपिसोड 16 में आप सभी का welcome और आप सभी लोगों का दिल से शुक्रिया कि आप लोग मेरी वीडियो को पसंद कर रहे हैं। और प्लीज गाइस ऐसे अपना सपोर्ट मेरे साथ बना के रखें। और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है जैसे वो लड़का अपने हीरो के सामने आकर चिल्ला के कहता है, तुम आखिर यहाँ पर क्यों आए हो? तो इस बात को सुनने के बाद में रो युआन बहुत ज्यादा घबरा जाती है और अपने हीरो के पीछे जाके छुप जाती है। और उस लड़के को देखने के बाद में अपना हीरो मन में सोचता है, अरे नहीं यार, ये तो you when है, लॉ एनफोर्समेंट का मास्टर। और तभी you when की निगाह रो युआन के ऊपर जाती है और जिसको देखने के बाद में you when अपने मन में सोचता है, ये तो बहुत अजीब बात है, क्या सू चेंगशेंग इस लड़की को एक कचड़े के रूप में नहीं मानते थे और चेंगशेंग ने इसकी केयर कभी नहीं की और आज वे दोनों स्क्रिप्चर कलेक्शन पवेलियन में एक साथ आए हैं। क्या ये सच है कि सू चेंगशेंग बदल गया है जैसा कि चांगसुंग किंग ने कहा था? और तभी उसी समय दूसरे साइड में अपना हीरो you when को देखने के बाद में उसको पसीने आ रहे होते हैं और तभी वो अपने मन में सोचता है, हॉल मास्टर you ने हमेशा सू चेंग शेंग को एक टॉप विलन मानते हुए उसे हमेशा नापसंद किया है और जब भी हम लोग मिलते हैं हम एक दूसरे को हमारे पहले नाम से बुलाते हैं। और इस बात को सोचने के बाद वो और घबरा जाता है और तभी वो रो युआन की तरफ देखते हुए मन में सोचता है, मेरे लिए अच्छा होगा कि मैं सावधान रहूं और कहीं रो युआन के सामने अपने सीक्रेट को उजागर ना करूं। और इस बात को सोचने के बाद अपना हीरो you when के आगे ग्रीट करते हुए कहता है, हॉल मास्टर you when के पास लौटते हुए मैं इस बार अपने डिसाइपल के प्रैक्टिस के लिए एक मेंटल टेक्निक को चुनने के लिए यहाँ पर आया था। सू चेंगशेंग की बात सुनने के बाद में जो हॉल मास्टर you when होते हैं वो एकदम से शॉक्ड हो जाते हैं और तभी अपने मन में सोचते हैं, क्या सू चेंगशेंग ने सच में शेन रो युवान को अपने डिसाइपल के रूप में एक्सेप्ट किया है? और तभी वहां पे यूवेन खांसते हुए कहते हैं, <clears throat> अगर ऐसी बात है तो अपने टैलेंट के हिसाब से आप यहाँ पर देख लीजिए ब्रदर कि आपके डिसाइपल के अकॉर्डिंग कौन सी टेक्निक मैच करती है। और डिंग चुआन यान ने कहा है कि उस टेक्निक को ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। यूवेन की बात सुनने के बाद अपना हीरो रू युआन के सर के ऊपर हाथ फेरते हुए कहता है, हॉल मास्टर आप मेरी डिसाइपल के बारे में नहीं जानते, हम नाइन्थ फ्लोर पर जा रहे हैं। और अपने हीरो के इस तरह से पेट करने के कारण रू युआन वहां पे बहुत खुश हो जाती है। लेकिन दूसरे साइड हॉल मास्टर जब अपने हीरो की ये बात सुनते हैं तो एकदम से शॉक्ड होते हुए कहते हैं, क्या कहा नाइन्थ फ्लोर? आखिर आप किस तरह से अपने स्टूडेंट को सिखाते हैं? और लोग तो ये कहते हैं इस लड़की के पास तो टैलेंट है ही नहीं और हाई लेवल की मेंटल टेक्निक को प्रैक्टिस करने के लिए खुद को मजबूर करना और उसे केवल गुमनामी की ओर ले जाएगा। और इस बात को कहने के बाद वो अपने मन में सोचते हैं, मैं जानता था सू चेंग सच में बदला नहीं है, वो अपने जुनून के बहाने शेन रो युआन से एक बोझ से छुटकारा पाना चाहता होगा। हॉल मास्टर की बात सुनने के बाद में रो युआन वहाँ पे चिल्ला के कहती है, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मुझे मास्टर पर यकीन है। लेकिन रो युआन कुछ आगे बोल पाती अपना हीरो उसको चुप कराते हुए कहता है, तो इसीलिए हमें ज्यादा बहस करने की जरूरत नहीं है। और इस बात को कहने के बाद में वो वहां से पलट के जाने लगता है, जिस चीज को देखने के बाद हॉल मास्टर अपने हीरो से कहते हैं, नाइन्थ फ्लोर की एंट्री पर हमारे एंसेस्टर ने रिस्ट्रिक्शन फॉर्मेशन लगाई हुई है, तुम सच में बहुत घमंडी हो और क्या तुम्हें अपना नुकसान होने का डर नहीं है? लेकिन अपना हीरो चाहता था कि उसका नाम ना आए सामने, इसीलिए वो चुपचाप वहां से निकल जाता है।
और जैसे वो नाइन्थ फ्लोर के लिए पैर रखता है आगे तो उसके पैरों के नीचे एक फॉर्मेशन एक्टिवेट हो जाता है। और उस फॉर्मेशन के एक्टिवेट होने के कारण सामने से बहुत ढेर सारी स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज होना स्टार्ट हो जाती है एक सर्कल पैटर्न में। और उस एनर्जी का निशाना अपना हीरो होता है जिसने कि उस फॉर्मेशन को एक्टिवेट किया था। जैसे ही चैंग उस फॉर्मेशन को देखता है तो शॉक्ड होते हुए कहता है, अच्छा तो ये है। और तभी उसके पीछे से हॉल मास्टर निकलते हुए कहते हैं, जिन लोगों को सूत्र पवेलियन का डर नहीं है उन्हें वहां के लिए रिस्ट्रिक्टेड कर दिया जाएगा और कम से कम बाहर कर दिया जाएगा। और अगर तुम अपनी हट को अभी भी नहीं छोड़ोगे तो इस फॉर्मेशन के कारण सबसे बुरी सिचुएशन में खुद को चोट पहुंचाओगे। इसीलिए मैं तुमको सलाह देता हूँ कि जब कार चला रहे हो तो रुक जाओ ताकि अपने चेहरे को नुकसान ना पहुंचा लो। लेकिन दूसरे साइड में अपना हीरो हॉल मास्टर की सारी सलाह को इग्नोर करते हुए उस फॉर्मेशन के ऊपर हाथ रख देता है, जिसके इफेक्ट के कारण उस फॉर्मेशन के अंदर से बहुत स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज होना स्टार्ट हो जाती है। और तभी अपना हीरो उस फॉर्मेशन के ऊपर हाथ रखने के बाद अपनी सारी की सारी स्वॉर्ड इंटेंट को वहां पे रिलीज करना स्टार्ट कर देता है। और अपने हीरो के ऐसा करने के कारण वहां पे बहुत ढेर सारी स्पिरिचुअल एनर्जी उस फॉर्मेशन के अंदर जाने लगती है। और तभी हमें दिखाया जाता है एक साइड से एंसेस्टर की जितनी भी फॉर्मेशन की पावर होती है वो वहां पर अपनी एनर्जी रिलीज करती है और दूसरे साइड में अपने हीरो की स्वॉर्ड इंटेंट वो वहां पर अपनी एनर्जी रिलीज कर रही होती है। और इस चीज को देखने के बाद में हॉल मास्टर यू अपने हीरो से कहते हैं, अच्छा तो ये तुम्हारी स्वॉर्ड इंटेंट है, क्या तुम्हें अभी भी लगता है कि तुम एंसेस्टर की रिस्ट्रिक्शन फॉर्मेशन के आगे यहाँ पर टिक सकते हो? हॉल मास्टर की बात सुनने के बाद अपना हीरो वहां पर अपनी स्वॉर्ड इंटेंट की पावर को और ज्यादा बढ़ाते हुए रिलीज करना स्टार्ट कर देता है। और तभी दोस्तों में अगले पल दिखाया जाता है अपने हीरो के स्वॉर्ड इंटेंट के आगे एंसेस्टर के रिस्ट्रिक्शन फॉर्मेशन भी काम नहीं आते, वो वहां पर चकनाचूर हो जाते हैं शीशे की तरह। जिस चीज को देखने के बाद में जो हॉल मास्टर होते हैं वो तो एकदम घबराते हुए मन में सोचते हैं, अरे आखिर सू चेंग चेंग को इतनी भयानक स्वॉर्ड इंटेंट कब हासिल हो गई। और अपना हीरो वहां पर उस फॉर्मेशन को तोड़ने के बाद में खूब कूल लुक बनाकर वहां पर खड़ा होता है। जैसे वहां पे वो फॉर्मेशन टूटता है तभी हॉल मास्टर के पीछे से एक एल्डर हंस के आगे की तरफ आते हुए कहते हैं <laughs> हालांकि वो जानता था कि उसकी स्वॉर्ड इंटेंट उसकी बॉडी को प्रोटेक्ट करेगी, लेकिन जब उसके टीचर ने उसे सवाल किया तो उसने बस इतना ही कहा कि उसको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है कि स्वॉर्ड इंटेंट क्या चीज है। हॉल मास्टर उस आवाज को सुनने के बाद में पीछे की तरफ देख के बहुत ज्यादा घबराते हुए कहते हैं, अरे सुप्रीम एल्डर आप यहाँ पर क्यों आए हैं? सुप्रीम एल्डर वहाँ पे अपने हीरो की काबिलियत को देखने के बाद में बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और वहाँ पे ताली बजाते हुए कहते हैं, क्या बात, तुम तो बहुत हम्बल और ग्रेस, ये तो देखने में बहुत सुंदर है। जब अपना हीरो वहाँ पे सुप्रीम एल्डर को अपने सामने देखता है तो उनकी तरफ देखते हुए मन में सोचता है, क्या वो ये देखने के लिए नहीं आए हैं कि हमारे एंसेस्टर द्वारा बनाया गया फॉर्मेशन इतना पावरफुल नहीं है। और दूसरे साइड में रो युआन अपने हीरो की ऐसी पावर को देखने के बाद में वहाँ पे ब्लश कर रही थी। और तभी वहां पर रो युआन उसके पास आते हुए कहती है, सीनियर ब्रदर अगर हम लोग यहाँ पर इस तरह आए तो क्या सचमुच कोई फर्क पड़ता है? रो युआन की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उससे कहता है, तुम चिंता मत करो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
और इस बात को कहने के बाद वो रो युवान के सर के ऊपर अपने हाथ को फेरते हुए कहता है, मेरे लिए, मेरी जूनियर सिस्टर के लिए आपके एक्सरसाइज को चुनना मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चेंग चेंग का इस तरह का बिहेव देखने के बाद में रो युवान वहाँ पे ब्लश करते हुए कहती है, ब्रदर आपका शुक्रिया। रो युवान की इस बात को सुनने के बाद अपना हीरो आगे की तरफ जाते हुए अपने मन में सोचता है, ये सूत्र पवेलियन का नाइन्थ फ्लोर है और यहाँ पर एडवांस एक्सरसाइज बस ऐसे ही बुक शेल्फ पर रखी हुई है। और इस चीज को देखते हुए एक विलन के रूप में अपने आप को महसूस करना ये काफी है। और अपने हीरो के पीछे पीछे रो युवान भी जाने लगती है और तभी आगे बढ़ते हुए रो युवान अपने हीरो को देखते हुए मन में सोचती है, लेकिन मेरे सीनियर ब्रदर बिल्कुल भी पावरफुल जैसे नहीं दिखते। और शॉक्ड होते हुए कहती है, नहीं रुको। और जैसे ही दोस्तों वो ध्यान से देखती है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं अपने हीरो को देखने के बाद में, क्योंकि जब रो युवान अपने हीरो को ध्यान से देखती है तो उसके स्वॉर्ड इंटेंट के कारण उसके ऊपर फिर से एक फैंटम उसको दिखाई देता है। और इस चीज को देखने के बाद रो युवान घबराते हुए मन में सोचती है, अरे नहीं, क्या ऐसा हो सकता है कि मेरी आंख की प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ती जा रही हो और मुझे हमेशा ऐसा महसूस होता है कि मेरे सीनियर ब्रदर के पीछे किसी तरह का शेडो है। अपना हीरो वहाँ पे आगे बढ़ने के साथ में वहाँ पर जितने भी स्क्रोल रखे होते हैं अपने स्वाड इंटेंट की पावर को यूज करते हुए वहाँ पे उन सब स्क्रोल को चेक करते हुए कहता है, फैटियान मन और बॉडी को बदलना और ताओ माइंड स्किल को मजबूत करता है। ये जब पूरा हो जाता है तो आप अपने सबकॉन्शियस सी को मजबूत कर सकते हैं और इसे एक साथ लड़ने के लिए बॉडी के बाहर एक अवतार में बदल सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे अपने हीरो के पास स्वाड इंटेंट का अवतार है मतलब फैंटम, वो उसको अपने फाइट के लिए भी यूज कर सकता है। और तभी दूसरी टेक्निक के बारे में बताता है, अपने दिल को झूठ और सच से बदलने की टेक्निक की प्रैक्टिस करने के बाद आप दूसरे लोगों की फीलिंग्स और इच्छाओं को बहुत ज्यादा जान सकते हैं। जब आप बड़ी कामयाबी तक पहुंचते हैं तो आप दूसरे व्यक्ति को शर्मिंदा महसूस करा सकते हैं, जिससे कि उनकी फाइटिंग एबिलिटीज लॉस हो जाती है। वहां पर ढूंढते ढूंढते थक जाने के बाद में अपना हीरो इरिटेट हो जाता है और तभी एक स्क्रोल को गुस्से के कारण फेंकते हुए कहता है, ये क्या साला बकवास है यहाँ पे, मैं यहाँ पे धर्मा को खोजने के लिए आया हूँ, किसी कुत्ते का खाना खोजने के लिए नहीं। क्या यहाँ पे नाइन्थ फ्लोर बेवकूफ बनाने के लिए खोल रखा है? जब चेंग चेंग वहाँ पे गुस्सा आ रहा होता है तभी उतने में रो युआंग वहाँ पे एक टेक्निक को लेके आते हुए अपने हीरो को दिखाती है और वहाँ पे हंसते हुए कहती है, सीनियर ब्रदर ये क्या है? इसमें बताया गया है कि इस टेक्निक की प्रैक्टिस करने से सभी रिल्म को पार किया जा सकता है। रो युआन की बात सुनने के बाद अपना हीरो उसकी तरफ देखते हुए कहता है, अच्छा तो मुझे दिखाओ जरा। और जैसे ही दोस्तों चेंग चेंग उस बुक को देखता है तो वहां पर उसकी नाक से धुआं निकलने लगता है, उसके गाल टमाटर की तरह एकदम लाल हो जाते हैं और वो रो युवान को अपने मन में फील करते हुए कहता है, अरे क्या ये अपनी पावर बढ़ाने के लिए मेरे साथ डुअल कल्टीवेशन करना चाहती है? और हाँ दोस्तों, वो डुअल कल्टीवेशन की बुक होती है, जिस चीज को देखने के बाद अपने हीरो के धुआं निकल आता है। चेंग चेंग जैसे उस बुक को देखता है तो तुरंत उस बुक को रो युआन के हाथ से लेके शर्माते हुए तुरंत कोट के अंदर डाल लेता है। जिस चीज को देखने के बाद रो युआन हैरान होके कहती है, सीनियर ब्रदर क्या ये स्किल बहुत पावरफुल है और आपका चेहरा अचानक से इतना लाल क्यों हो गया है? अब चेंग चेंग इसको कैसे बता सकता है कि तू धोखे से बवाल चीज उठा लाई है भाई।
और तभी वहां पर उसकी बात सुनने के बाद में शर्माते हुए कहता है, वैसे ये टेक्निक अच्छी नहीं है, अगर तुम इस टेक्निक की प्रैक्टिस करती हो तो तुम आसानी से एक डीमन बन जाओगी। इस बात को बोलने के बाद में चेंग शेंग रो युआन के कंधे के ऊपर पेट करते हुए कहता है, अरे बेटा मेरी बात ध्यान से सुनो, ये उम्र बड़ी बावली होती है, तो इस उम्र में अपने आप को संभालो और हाँ याद रखो सारी एक्सरसाइज अच्छी नहीं होती है और जो लोग भी ऐसी एक्सरसाइज लिखते हैं वे कसम से बहुत बुरे होते हैं। चेंग शेंग को इस तरह समझाते हुए देख के रो युआन भी वहां पर उसको ग्रीट करते हुए कहती है, हाँ ठीक है मैं समझ गई। रो युआन को समझाने के बाद अपना हीरो आगे की तरफ बढ़ते हुए मन में सोचता है, वैसे यहाँ पर ज्यादातर मेंटल टेक्निक्स डिसेंट मॉन्क को दी जाती हैं और शेन रो युआन एक नेचुरल डीमन मास्टर है, तो इसके लिए सुटेबल मेंटल टेक्निक को ढूंढना आसान नहीं होगा। अपना हीरो आगे की तरफ जाते हुए पीछे पलट के रो युआन से पूछता है, रो युआन मुझे सच बताओ, क्या तुम इस जगह को बहुत जाना पहचाना महसूस करती हो या फिर यहाँ का एटमॉस्फेयर तुमको बहुत अंदर से अच्छा लगने वाला लगता है? अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद रो युआन वहाँ पे अपने पुराने मास्टर की एक बात को याद करती है, जहाँ पर वो अपने मास्टर से कहती है, मास्टर मुझे ताइशेंग स्वॉर्ड सेट की टेक्निक्स हमेशा खराब क्यों लगती हैं, जैसे कि आग और पानी कभी नहीं मिलते हैं, तो क्या मैं डीमन की कल्टीवेशन करने के लिए ज्यादा अच्छी हूँ? रो युआन की ये बात सुनने के बाद उसकी मास्टर उससे कहती है, रो युआन ये सुप्रीम स्वॉर्ड सेक्ट है और तुम केवल दस साल की हो और इस बारे में तुम किसी को भी मत बताना क्योंकि वे तुम्हें बर्दाश्त नहीं करेंगे। और इस बात को सोचने के बाद में रो युआन वहाँ पे बहुत सहम जाती है और अपने मन में सोचती है, मदर इन लॉ मेरे सीनियर ब्रदर बहुत अच्छे हैं, आखिर मैं उन्हें कैसे धोखा दे सकती हूँ। रो युआन इस चीज को फील करने के बाद में अपने हीरो से घबराते हुए कहती है, नहीं मैं थोड़ा खराब और थोड़ा डरा हुआ महसूस कर रही हूँ। रो युआन की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसकी तरफ देखते हुए स्माइल करके कहता है, अरे तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है, मैं पक्का तुम्हारे लिए एक बढ़िया टेक्निक को ढूंढूंगा जो आपकी बॉडी के साथ सुटेबल हो। और इस बात को कहने के बाद अपने मन में सोचता है, अरे यार मैं जानता था कि एम्परर आई ट्रिब्यूशन मेथड को ईमानदारी से मॉडिफाई करना बेहतर होगा ताकि उसे इसका एहसास होने के बाद फिर से मुझे परेशान करने के लिए ना आना पड़े। रो युआन जब अपने हीरो की ये बात सुनती है कि तुम डरो नहीं, तो वहां पर वो शॉक्ड हो जाती है और ब्लश करते हुए मन में सोचती है, मेरे सीनियर ब्रदर को कोई आश्चर्य नहीं हुआ और उन्होंने यहाँ तक कहा कि वह मुझे मेंटल और सुटेबल टेक्निक ढूंढने में मेरी मदद करेंगे। और इस बात को सोचने के बाद में रो युआन अपने हीरो के क्लोज आ जाती है और अपने हीरो की तरफ प्यार से देखते हुए मन में सोचती है, क्या वो सचमुच मेरी इतनी परवाह करते हैं और उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं कैसी दिखती हूँ। हाँ, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। और दोस्तों इस सीन को देखने के बाद आप जरूर बताइएगा, अगर ये दोनों कपल बन जाते हैं तो आप लोग आउट ऑफ टेन में इन्हें कौन सी रेटिंग देंगे, इसको कमेंट में जरूर बताइएगा। और इस बात को सोचने के बाद में दोस्तों रो युआन बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और अपने हीरो का हाथ पकड़ के खूब कस के सटा लेती है, जिस तरह से झांग सियू अपने हीरो का राइट हैंड सटाती है। और कुल मिला के दोस्तों अपने हीरो के दोनों हाथ खूब मजे में है इस समय। और तभी वहां पर रो युआन खुश होते हुए कहती है, सीनियर ब्रदर आपका शुक्रिया। रो युआन को झांग सियू के तरीके इस तरह चिपक के पकड़ते हुए देख के अपने हीरो के पसीने आ जाते हैं और तभी वो उससे कहता है, अरे आखिर क्या गलत हुआ, तुम अचानक किस बात के लिए इतना ज्यादा खुश हो गई?
और इस बात को कहने के बाद अपने मन में सोचता है, सिवाय इसके कि जब उसने मेरे ऊपर चाकू को गिराया मैंने उसे कभी इतना खुश नहीं देखा। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में रो युआन वहाँ पे ब्लेस करते हुए कहती है, अरे ऐसी बात नहीं है क्योंकि मेरे पास हासिल करने के लिए कुछ नहीं है, तो ठीक है हम लोग वापस चलते हैं। और इस बात को बोलने के बाद में रो युआन तो दोस्तों एक कदम और आगे बढ़ जाती है। वो वहाँ पर अपने हीरो का हाथ और कस के पकड़ लेती है और वहाँ पर ब्लेस करते हुए कहती है, अगर युआन के कपड़े पे दाग लग जाए तो उन्हें साफ करना होगा। और इसी तरह से बातचीत करते हुए वो लोग नाइन्थ फ्लोर के बाहर निकल के आते हैं और वहाँ पर रो युआन और अपने हीरो को देखने के बाद में वहाँ के लड़के उनको घूर के देखने लगते हैं, जिस चीज को देखते हुए रो युआन तुरंत दूर हो जाती है। और तभी उनमें से एक लड़का अपने हीरो को देखने के बाद में शॉक्ड होते हुए कहता है, अरे सू चेंग शैंग और शेन रो युआन एक साथ। और तभी हमें बताया जाता है ये लू झाओ होता है, ग्रेट एल्डर का भतीजा। और फिर वो आगे कहता है, वे दोनों सूत्र पवेलियन में एक साथ बात करते और हंसते हुए कैसे दिखाई दिए। और इस चीज को देखने के बाद में वो लड़का वहाँ पे बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और अपनी मुट्ठी को कसते हुए अपने मन में सोचता है, अगर ऐसी बात है तो मैं तुमको देख लूंगा। और आगे की तरफ बढ़ते हुए क्रिपी स्माइल देके कहता है, अच्छा तो सू चेंग शैंग फिर से अपना खिलौना उठाना और उनके साथ फिर से खेलना चाहते होंगे, इसीलिए यहाँ पर वो एक्ट कर रहे थे। मेरे ग्रेट अंकल हमेशा सू चेंग शैंग को मारना चाहते थे ताकि मेरा कजन जू हुआ खुद ब खुद यहाँ का सीनियर ब्रदर बन सके, और अगर मैंने अपने अंकल को इस बारे में बताया तो मेरे पास भी सू चेंग शैंग से निपटने का कोई कारण नहीं होगा। जब वहाँ पे वो लड़का ये सब बकवास कर रहा था, दूसरे साइड में हमें ग्रेट एल्डर को दिखाया जाता है जो कि अपने हीरो के बारे में कहते हैं, मुझे उम्मीद नहीं थी कि सू चेंग शैंग इतने ज्यादा जीनियस होंगे कि वो खुद अर्थ लेवल की एक्सरसाइज लिख सकेंगे। और तभी वो उस पल को याद करते हैं जब अपने हीरो ने उनको नोटबुक दी थी उस बुक की रैंक तय करने के लिए। और तभी वो कहते हैं, हालांकि उसमें साफ तौर पे ऐसा टैलेंट है, फिर भी उन्होंने अपने लिए अच्छे फ्यूचर और मौके की तलाश नहीं की है, और इसके अलावा वह हमारी सुप्रीम स्वॉर्ड सेक्ट में वापस लौट आए। इस चीज को याद करने के बाद में जो ग्रेट एल्डर होते हैं वो वहाँ पे गुस्साते हुए कहते हैं, मैं सच में पूरी तरह से अंधा हो गया था, आखिर मैं सू चेंग शैंग को अपने स्वॉर्ड सेट से बाहर क्यों निकालना चाहता था, मैं सुप्रीम स्वॉर्ड सेट का लगभग पापी बन गया। जब वहाँ पे ग्रेट एल्डर इस चीज के बारे में सोच रहे थे तभी वहाँ पे तभी दूसरे साइड से सेक्ट लीडर आगे की तरफ बढ़ रही थी, मतलब बोले तो अपने हीरो की मास्टर। अब वहाँ पर ग्रेट एल्डर के पास आकर कहती हैं, ग्रेट एल्डर मैंने सुना कि आज आप सुबह मेरे डिसाइपल से मिलने गए थे और तुमने बहुत बार चेंग शेंग को शर्मिंदा किया है, आखिर आप उससे इतने असंतुष्ट क्यों हैं? सेक्ट लीडर की बात सुनने के बाद में ग्रेट एल्डर वहाँ पे शर्मिंदा होते हुए कहते हैं, अरे मैं उससे असंतुष्ट नहीं हूँ। और इस बात को कहने के बाद अपने मन में सोचते हैं, क्या मैं आपसे असंतुष्ट हो सकता हूँ? जिया यूनिंग, तुम सच में ये जानती थी कि आपका डिसाइपल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, लेकिन तुमने इसे छिपाया, आखिर तुम्हारा क्या इरादा है? जब ग्रेट एल्डर इस चीज के बारे में मन में सोच रहे थे तभी उतने में उनका भतीजा बहुत तेज भाग के आते हुए चिल्ला के कहता है, ग्रेट अंकल। और उसकी आवाज सुनने के बाद में अपने हीरो की मास्टर और ग्रेट अंकल दोनों दोनों शॉक्ड हो जाते हैं। और वहां पर सेक्ट लीडर को देखने के बाद में वो उनको ग्रीट करते हुए कहता है, सेक्ट लीडर आपसे मिलके अच्छा लगा।
और वहां पर वो उन दोनों को देखने के बाद में बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और मन में क्रीपी स्माइल देते हुए कहता है, अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया है, सेक्ट लीडर भी यहाँ पर है। और सू चेंग चेंग के मास्टर के रूप में वह अपने डिसाइपल को अच्छी तरह से सिखाने में फेल हो गई और ठीक समय पर जब मेरे अंकल सभी लोग को पकड़ लेंगे तो मेरी ये खुशी दो गुनी हो जाएगी। और इसी चीज को सोचने के बाद में वो वहां पर ग्रीट करते हुए कहता है, ग्रेट एल्डर डिसाइपल लू झाओ ने आज सू चेंग शेंग पर मुकदमा दायर किया है। वह आउटर सेट की एक सर्वेंट लड़की के साथ में सड़क पर चलते हुए ठरकपन दिखा रहे थे। अपने भतीजे की बात सुनने के बाद में जो ग्रेट एल्डर होते हैं उनकी आंखें तो फटी की फटी रह जाती हैं और दूसरे साइड में जो उसकी मास्टर होती हैं वो वहां पर उसकी तरफ घूर के देखते हुए कहती हैं, क्या तुम सच कह रहे हो? अब दोस्तों आगे देखने में और ज्यादा मजा आने वाला है कि अब इस बेचारे का क्या होने वाला है, इसको ग्रेट एल्डर पे लेंगे कि अपना हीरो पे लेगा। और जिस किसी ने वीडियो को एंड तक देखा है आप सभी का दिल से शुक्रिया कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही है। और प्लीज गाइस ऐसे अपना सपोर्ट बना के रखें और वीडियो खत्म होने से पहले एक लाइक subscribe कमेंट जरूर करके जाएं। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.